तो आज की जो अपडेट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। अमर उजाला में तो कुछ नहीं दिया हुआ, लेकिन दैनिक जागरण में दिया हुआ है। वही जो अपडेट चल रही है अभी तक की, मैं उसके बारे में ही बात करूँगा। फ़िलहाल इसे पढ़ने से पहले मैं कुछ आपको बताना चाहता हूँ। देखो, सत्रह तारीख को बोला था शासन ने कि हमें तेईस तारीख तक आप बता के दो कि किस तरीके से आप कैसे करोगे, कैसे exam करोगे, कैसे प्रमोट करोगे, उन सब की जो रणनीति है, एक ब्लूप्रिंट उसका बना के दो। ठीक है, मतलब एक फॉर्मेट हमें बना के दो। सात दिन का टोटल उन्होंने टाइम दिया था, जिसमें से पाँच दिन अभी रह गए हैं। उन्नीस तारीख से आज को भी काउंट करें तो, क्योंकि अभी टाइम बचा हुआ है, पूरा दिन ही बचा हुआ है। उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस और तेईस, तेईस तक उन्हें शाम तक वो रिपोर्ट शासन को भेजनी है। ठीक है, अगर अभी को हम एनालाइज करें तो मैंने ग्राफ बनाया है जिसमें तेरह तारीख से उन्नीस तारीख तक के मैंने जो है आज तक के जो रिकॉर्ड हैं, अठारह तारीख तक के सॉरी जो लिखे हैं, ठीक है, उन्नीस का इसमें नहीं है। तो तेरह तारीख का जो था वो थे अट्ठाईस हज़ार एक सौ उनासी मामले जो सामने आए थे। चौदह तारीख को वो एक हज़ार बढ़े थे उसमें। फिर पंद्रह तारीख को बत्तीस हज़ार छः सौ बयासी, सोलह तारीख को पैंतीस हज़ार, मतलब जब तीस हज़ार से ऊपर चले थे तो बताया यही जा रहा था कि इस साल के सबसे ज़्यादा मामले हैं ये। फिर पैंतीस हुए, फिर चौंतीस हुए, और कल के जो मामले थे वो थे सैंतीस हज़ार चार सौ सात मामले। तो ग्राफ कंटिन्यू, हाँ एक बार हुआ है नीचे, लेकिन कंटिन्यू वैसे ऊपर ही जा रहा है। आपको कितनी पॉसिबिलिटी लग रही कि तेईस तारीख तक ये कितना नीचे आएगा, या फिर बिल्कुल जीरो पे आ जाएगा, या फिर आपको लग रहा है कि दस हज़ार या पाँच हज़ार मामले रह जाएंगे? बिल्कुल सरकार अच्छा काम कर रही है। पहले जो था टेस्ट नहीं हो रहे थे, तब जाके मामले कम आ रहे थे। अब दो लाख टेस्ट पर डे हो रहे हैं, इसलिए मामले ज़्यादा आ रहे हैं। अगर ये टेस्ट पाँच लाख पर डे होने लगे ना, तो सैंतीस हज़ार नहीं आने के मामले, फिर साठ हज़ार सत्तर हज़ार पे बात पहुँचेगी। ठीक है, इसी के बीच शासन को जो है फैसला चाहिए CCS university या और university का कि उन्हें क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। ठीक है, तो चलो इनके बारे में हम आगे बात करते हैं। अभी हम ये पढ़ते हैं। इसके नोटिस को पढ़ने के बाद आपने कुछ नॉर्मल से चार पांच क्वेश्चंस मैंने उनमें से लिए हैं जो आप मुझसे पूछोगे, इस video के कमेंट में भी पूछोगे, मैं उनका पहले से ही आपको रिप्लाई कर दूंगा। मैंने वो जो है वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। ठीक है, तो सारी की सारी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। अपनी राय पहले इसमें बताऊंगा कि क्या है। तेईस को साफ होगा विश्वविद्यालय में छात्रों के प्रमोशन का रास्ता। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेजों के छात्रों के प्रमोशन की स्थिति तेईस जुलाई को साफ हो सकती है। शासन की ओर से विश्वविद्यालय को दिए गए ऑप्शंस में रिपोर्ट तैयार करने को कहा गया है। विश्वविद्यालय की ओर से प्रथम व द्वितीय वर्ष के छात्रों को प्रमोशन किए जाने की रिपोर्ट तेईस को शासन को भेजने की तैयारी है। मतलब प्रमोट होंगे तो कैसे होंगे, वो सारे के सारे रूल्स बना के तेईस को शासन को भेजेंगे, वहाँ से वो वेरीफाई करके शायद दो दिन बाद 25 तारीख को सैटरडे है, शायद 25 तारीख को वो बता देगा। विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेजों में करीब चार लाख छात्रों को इसी स्थिति के स्पष्ट होने का बेसब्री से इंतजार है। मतलब अगर आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर हो, आप ये ना माने, हाँ हालाँकि ये है कि प्रमोट हो जाओगे, लेकिन अभी ना माने कि प्रमोट हो गए हो। विश्वविद्यालय की कार्य योजना में फाइनल ईयर के छात्रों की परीक्षा कराने की रिपोर्ट भी शामिल होगी। छात्रों के प्रमोशन का मामला भले ही बाहर से देखने में बेहद आसान लग रहा हो, लेकिन इसकी प्रक्रिया बेहद जटिल है। चार लाख छात्रों में किसी की तीन परीक्षाएँ हुई हैं तो किसी की दो परीक्षाएँ ही हुई हैं। इनमें वर्तमान सत्र के अलावा बैक व अन्य छात्र भी हैं, जिनके लिए अलग-अलग नियम का अनुसरण करना होगा। ठीक है, अब इसमें यह है फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, फाइनल ईयर है, उनका अभी क्लियर नहीं हुआ तो बैक वाले का आर एक्स वालों का कैसे क्लियर होगा। अभी आप मुझसे पूछोगे कि मैं बैक हूँ, मेरी एक पेपर में बैक थी, मेरी एक्स थी, तो कैसे होगा। तो अभी आपको भी 25 तारीख का वेट करना पड़ेगा, एक final official रिटर्न गाइडलाइन आएगी, उसी में सब कुछ क्लियर होगा। अभी अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद और भी चैनल पे वीडियो देखोगे तो हाँ दिखाएंगे कि धरना प्रदर्शन चालू है, ट्विटर पे अभियान चला रखा है, न्यूज़ रिपोर्टर अपनी जो है ओपिनियंस देंगे कि इस टाइम पे कोरोना वायरस के मामले बेहद ज़्यादा हैं और बच्चों को परीक्षा ना करनी पड़े, इसके लिए शासन को कोई फैसला लेना होगा। यही सब कुछ चलेगा उस पर। मैं अभी तक के अपडेट के अनुसार आपको बता रहा हूँ कि अभी तक की अपडेट क्या है। वही फाइनल वर्ष में करीब एक लाख अस्सी हज़ार छात्रों की परीक्षाएं भी आयोजित करानी है। किसी भी छात्र के प्रमोशन व परीक्षा में इस बात का विशेष ध्यान दिया जाएगा कि नुकसान छात्रों का न हो। मैंने पहले भी आपको ये चीज़ बताई है, कई बार बताई है कि जब आप खुद से ये बोलोगे कि अगर मैं बाहर निकलता हूँ, भीड़ में जाता हूँ तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अगर ऐसी सिचुएशन आती है तब ही आपके पेपर होंगे। बाकी ऐसे पेपर नहीं होने के कि उस एरिया में सील पड़ा है एरिया और आपके पेपर करा लिए जाएंगे। आपको पता है दो या तीन अगर पेशेंट निकल गए कोरोना वायरस के तो उस एरिया सील हो जाएगा और मान लो आपकी स्कीम बन के तैयार हो गई, जहाँ पे आपका पेपर है, जहाँ पे आपका कॉलेज है और उस कॉलेज के बराबर में से कोई कोरोना पॉजिटिव निकल गया तो वहाँ पे सील हो जाएगी। मान लो आपका पेपर था और उस दिन सील हो गया, फिर आप क्या करोगे, दोबारा से स्कीम बनाएंगे क्या वो? तो ऐसा नहीं होने का, सारी स्थिति को मद्देनज़र रखते हुए आपके आपका जो है फैसला लिया जाएगा। साथ ही यह भी मायने रखता है कि रिजल्ट को आने वाले सालों में कोरोना रिजल्ट न कहा जाए। मानव संसाधन विकास मंत्री ने भी इस बार पर जोर दिया है। तो ये पहले भी जो था उन्होंने जोर दिया था कि हमारे बच्चों पे धब्बा न लग जाए, जो थे उन्होंने पोखरियाल जी निशंक जी ने बोला था कि हम इसलिए ये ऐसा करवा रहे हैं फाइनल ईयर के पेपर कि हमारे बच्चों पर कोई धब्बा ना लग जाए कि ये उस साल का बच्चा है, कोरोना वाला बच्चा है कि उस साल बिना परीक्षा के प्रमोट कर दिया गया था। ठीक है, इस बारे में भी हमने बताया था कि अगर आप सरकारी में जा रहे हो, सरकारी जो नौकरी में जा रहे हो तो सरकारी में परसेंटेज मायने नहीं रखती। हाँ कुछ पेपर हैं, लेकिन जिन बच्चों को अगर आप सबको प्रमोट कर देंगे तो कुछ बच्चों को जिन्हें परीक्षा में नंबर अच्छे चाहिए तो वो दोबारा से परीक्षा कर सकते हैं। ऐसे बच्चे कितने होंगे? ज़्यादा ज़्यादा दस परसेंट, नब्बे परसेंट खुश हैं अपने, पचपन से साठ परसेंट नंबर आप उन्हें दे दो और खुश हैं। अगर किसी को ज़्यादा लाने हैं तो वो अलग से परीक्षा दे सकता है। और दूसरी चीज़, अगर आप प्राइवेट में जाते हो, प्राइवेट में क्या देखता है, आपके नंबर पे थोड़ा ना वो जॉब आपको देता है, वो आपसे पूछता है। अगर आप अकाउंटिंग में जा रहे हो, डीमेट अकाउंट वगैरह पूछता है। अगर आपके बीए में तो आपके नब्बे परसेंट नंबर है और डीमेट अकाउंटिंग आपको नहीं पता तो क्या कंपनी में ले लेगा वो आपको? तो वो अपने कंपनी के हिसाब से आपका दिमाग चेक करेगा कि आप इसमें करने लायक हो जॉब या नहीं, क्योंकि मार्कशीट तो फर्जी मिल जाती है। तो 20 जुलाई को एक बज के पैंतीस मिनट पे कल लाइव सेशन करेंगे। लगभग एक घंटे का लाइव सेशन होगा और बाकी कोशिश करता हूँ मैं कम से कम करने की, लेकिन आपके क्वेश्चंस इतने हो जाते हैं कि एक घंटा लग जाता है मुझे लाइव सेशन में, सभी के रिप्लाई मैं करता हूँ। इस लाइव सेशन में आप बाद की पचास मिनट बिल्कुल ज्वाइन मत करें, स्टार्टिंग की दस मिनट या पंद्रह मिनट ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि दस या पंद्रह मिनट में जितनी मैं एनालाइज करता हूँ इस सिचुएशंस को, जो मुझे बताना होता है वो मैं सारा आपको बता देता हूँ। आपके क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चन के तो मैं दस मिनट में रिप्लाई कर देता हूँ, लेकिन आप मुझसे फिर भी पूछते हो, कुछ बच्चे बाद में आते हैं पूछते रहते हैं, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग के दस मिनट कोशिश करना कि आप स्टार्टिंग के दस मिनट बस मुझे सुनें। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन बचता है तो मुझे कमेंट करें, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। रिप्लाई करे बिना मैं ऑफलाइन नहीं होने का। अभी आपके जो सवाल हैं जो आप मुझसे पूछोगे, आपने मुझसे अभी तक पूछे कि प्रमोट कब करेंगे, ऐसा क्वेश्चन था कि प्रमोट कब करेंगे, तो भाई 25 तारीख तक आपका फैसला आ जाएगा। फर्स्ट ईयर हो, सेकंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर हो, आपका फैसला आ जाएगा कि प्रमोट कैसे करा जाएगा। पहले बोले थे मेडिकल का कि एमसीआई फैसला लेगी, लेकिन अभी कुछ पता नहीं है, उनका भी कुछ क्लियर नहीं हुआ है। और जैसे क्लियर होगा कोई फैसला लेंगे मेडिकल वगैरह वालों का, वो भी मैं अब उस पर वीडियो अलग से डाल दूंगा। बीएड एंट्रेंस की डेट इस टाइम पे 9 अगस्त है और पोस्टपोन के चांस कितने हैं, किसी किसी ने मुझसे पूछा था। तो पोस्टपोन के चांस ऐसा है, जब तक कोरोना वायरस चलेगा और चार जनों के इकट्ठा होने पे प्रॉब्लम रहेगी तब तक ये सारे के सारे जितने पेपर हैं, बीएड की ही मैं बात नहीं कर रहा हूँ, यूपीएससी के पेपर हैं, एयरफोर्स के पेपर हैं, सीएचएसएल के पेपर हैं, बहुत सारे पेपर हैं आपके आर आर बी के हैं, N T N T P C के और आपके आर आर बी वगैरह के, एक लाख डेढ़ लाख वैकेंसी पे जो थे रेलवे के, वो सब पोस्टपोन हैं, ठीक है ना। और जब तक आपकी जो स्थिति है सुधार नहीं होता तब तक ये पोस्टपोन होते रहेंगे। कोरोना वायरस कब तक ख़त्म होगा? कम से कम दो साल मान के चलो यार कोरोना वायरस को, क्योंकि मोदी जी ने जो पहला था लाइफ विद कोविड नाइन्टीन जो सेम वेबिनार करा था CCSUniversity की वेबसाइट पे, तो उन्होंने बोला था स्टार्टिंग में, आप उसे देख सकते हो अभी भी साइट पे है वो सुफदी वाली youtube लिंक पे, उन्होंने बोला था कि मोदी जी ने ये चीज़ बोली है दो साल कम से कम कोरोना वायरस रहने वाला है, तो हमें इसके साथ जीवन जीना सीखना होगा। उसी के बेस पे तीन चार वेबिनार चली थी और अभी भी चल रही हैं, ठीक है। तो अभी पता है आपको कि ऑनलाइन क्लासेज वगैरह होगी, जब होगी वो मैं सारी प्रोसेस आपको बताऊंगा। तो अगला क्वेश्चन है कि बीए फर्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर दिया है।
कर दिया क्या? एक भाई ने मुझसे पूछा बीए फ़र्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर दिया गया? तो भाई बीए फ़र्स्ट ईयर वो मैंने आपको सब बता ही दिया कि बीए फ़र्स्ट ईयर हो, कोई सी भी क्लास आप हो, पच्चीस तारीख तक फैसला आएगा तो वेट करो आप रेगुलर एक्स। अच्छा कुछ बच्चे भी पूछेंगे कि मैं बीए फ़र्स्ट ईयर प्राइवेट हूँ, मुझे कैसे नंबर दिए जाएँगे, बीए फ़र्स्ट ईयर रेगुलर हूँ, तो भाई पैटर्न एक रहेगा या अलग रहेगा वो पता चलेगा आपको पच्चीस तारीख या उसके बाद, ठीक है। अभी कोई भी अपडेट ऐसी नहीं आने की, क्योंकि पच्चीस तक उन्होंने बोल दिया कि फैसला शासन को लेना है और ये पच्चीस तक उस रिपोर्ट को भेजेंगे। पच्चीस को ऐसा नहीं होने का कि चौबीस को भेज देंगे ये, क्योंकि हालात इतने अच्छे नहीं हैं कि चौबीस को ये भेज देंगे। Exam देने में ही कोरोना पकड़ रहा है, एक भाई ने हाँ ये बोला है, exam देने में ही कोरोना पकड़ रहा है क्या, मॉल घूमने और बाहर जाने में नहीं पकड़ रहा? तो भाई आपकी बात सही है, लेकिन ऐसा है कि मॉल जाने के लिए चॉइस की ज़रूरत होती है। मेरी मर्ज़ी है मैं मॉल जाऊँ नहीं जाऊँ, बाहर जाने के लिए मेरी मर्ज़ी है मैं जाऊँ ना जाऊँ, लेकिन अगर exam का स्केड्यूल आ गया तो हर बच्चे चाहेगा कि मैं पास हूँ, और उसके लिए अगर वो नहीं जाना चाह रहा होगा तो भी उसे जाना पड़ेगा। समझ रहे हो ना? ठेके इसलिए खोले थे, ठेके पे भी चॉइस थी, आपको पीनी है, आपको आ, पीनी है दारू तो जाओ आप, नहीं पीनी तो घर पे रहो। बहुत से ऐसे भी हैं जिन्हें पीनी थी लेकिन घर पे रहे वो, समझ रहे हो ना? तो चलो सही है, बाकी आपके क्वेश्चंस अच्छे थे और मैंने इसमें से पाँच ही निकाले, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस थे लेकिन रिपीट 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 हो रहे थे, इसीलिए मैंने ये वीडियो में कोशिश करी है कि सारे के सारे सवालों के आपके जवाब दूँ। अगर कोई भी ऐसी रिपोर्ट आएगी जो आपके साथ शेयर करनी ज़रूरी होगी वो मैं ज़रूर शेयर करूँगा। ये तीन साल तक नहीं बढ़ेगी बीएड की फ़ीस। दो नोटिस कल आए थे, वो मैंने रात ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे कम्युनिटी टैब में डाल दिए थे, लिख दिया था कि इसकी वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। तो चलो सही है, बाकी जो भी है कोरोना वायरस के केसेस ज़्यादा हो रहे हैं और ये भी क्या फैसला लेंगे, वो प्रमोट ही करेंगे मेरे हिसाब से 99% चांस है थर्ड ईयर वालों के भी प्रमोट करने के। और बीएड रही बात बीएड की और आपके मेडिकल वालों की, तो अलग और भी ऑल्टरनेट तरीके होते हैं इवेलुएट करने के, अगर आप परीक्षा ना लें तो, ठीक है। बाकी कल मिलते हैं फिर लाइव सेशन में एक बज के पैंतीस मिनट पर तैयार रहना, और कम्युनिटी टैब में लिंक दे रखी है मैंने, वो जाके चेक कर लेना, ठीक है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर कोई ज़रूरी बात होगी तो मैं बाद में लिख दूंगा इस वीडियो को पोस्ट करने के। और कम्युनिटी टैब में बाकी चेक करते रहना, जो लास्ट की कम से कम पाँच छः पोस्ट है वो चेक कर लेना, आपको सारी की सारी रिपोर्ट की जानकारी मिल जाएगी कि क्या अभी चल रहा है, ठीक है। बाकी कोई भी अपडेट आएगी तुरंत आपको बताए बताऊँगा।